जय हिंद। एक अपडेट आया है और अपडेट से पहले एक सवाल भी आया है जिसकी हम बात करेंगे आपसे, क्योंकि ये सवाल लगभग दो दिन पहले पूछा गया था किसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में कि इस विश्वविद्यालय के विषय में कुछ बताइए, कोई अपडेट कहीं से नहीं मिल पा रहा है। तो उसी के सवाल के जवाब के उपलक्ष्य में ये वीडियो बनाया जा रहा है। यदि आपके पास भी कोई ऐसा सवाल है जो लगेगा मुझे कि सैकड़ों बच्चों का फ़ायदा हो सकता है, तो उसके ऊपर वीडियो पर्टिकुलरली बना दिया जाएगा। तो ये सवाल जिस विद्यार्थी का था उसको बहुत बहुत धन्यवाद सवाल पूछने के लिए। और सवाल का संबंध है गुरु घासीदास विश्वविद्यालय से कि गुरु घासीदास विश्वविद्यालय की पीएचडी के एंट्रेंस एग्जामिनेशन की डेट्स को लेकर कोई अपडेट वेबसाइट पर प्राप्त नहीं हो पा रहा था उन विद्यार्थियों को, तो उसी के उपलक्ष्य में ये वीडियो है। और गुरु घासीदास की वेबसाइट पर जैसे ही हमारा जाना हुआ लगभग 26 तारीख के आसपास, यानी कि 26 मार्च को, तो ये नोटिफिकेशन हमको मिल गया और उस पर बन गया है वीडियो। वीडियो ये कहता है, नोटिफिकेशन ये कहता है कि एंट्रेंस एग्जामिनेशन की डेट और अप्लाई करने की डेट का शेड्यूल जारी कर दिया है वेबसाइट पर। और इसी के साथ एक अच्छी खबर ये भी है कि जिन्होंने अभी तक फॉर्म अप्लाई नहीं किया है, गुरु घासीदास यूनिवर्सिटी जो कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी है बिलासपुर की, छत्तीसगढ़ में ये है, उसका फॉर्म अभी भी आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है। और किस विषय में कितनी सीटें हैं, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कौन एग्जाम्प्टेड होगा कौन एग्जाम्प्टेड नहीं होगा, इसको लेकर अलग से सेपरेट वीडियो बना दिया गया है। इसका लिंक मैं आपको दे दूंगा चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसको आप देख लीजिएगा। और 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 बात यह है कि जिन बच्चों ने फॉर्म नहीं भरा है, तीस अप्रैल, तीस मार्च नहीं, तीस अप्रैल 2023 तक आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन ट्विस्ट है थोड़ा, ट्विस्ट ये है कि 30 अप्रैल 2023 तक वही बच्चे फॉर्म को भर सकते हैं जो एग्जाम्प्टेड कैटेगरी में है। और एग्जाम्प्टेड कैटेगरी में कौन है comment करके मत पूछिएगा। इसके लिए पुराना वीडियो या वेबसाइट पर दिए गए नोटिफिकेशन या फिर प्रोस्पेक्टर को ध्यान से देख समझ लीजिएगा, आपको सवाल का जवाब मिल जाएगा। ठीक है, अब आते हैं अगले नोटिफिकेशन पर जो कहता है एंट्रेंस एग्जामिनेशन की डेट या कहें कि इंटरव्यू की डेट। ठीक है, तो इसमें कहा गया है कि interview admission PhD, okay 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 okay, इसमें कहा गया है कि पीएचडी का जो इंटरव्यू होगा, पीएचडी का जो इंटरव्यू होगा वो होगा 10 से लेकर 15 मई 2023 के बीच में। 10, 11, 12, 13, 14 और 15, कितने हो गए? 6 दिन हो गए ना। हाँ, इन 6 दिनों में शाम भी हो सकती है, दोपहर भी हो सकती है। इन 6 दिनों में आपका इंटरव्यू कंडक्ट करवाएगा गुरु घासीदास विश्वविद्यालय। ऑफलाइन माध्यम से आपका इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू देने के लिए आपको यूनिवर्सिटी में ही जाना होगा। एक सवाल और बच गया शेष कि एंट्रेंस कब होगा। अब देखिए, 30 अप्रैल तक तो फॉर्म भरे जाएंगे और उसके 10 दिनों के बाद आपका इंटरव्यू स्टार्ट होगा। तो हो सकता है कि 30 अप्रैल के बाद 10 मई से पहले आपका एंट्रेंस हो जाए, उसका रिजल्ट आ जाए, या फिर ये भी हो सकता है कोई अलग से डेट आए। लेकिन अभी इंटरव्यू की डेट और फॉर्म अप्लाई करने की डेट जो बढ़ाई गई उसके बारे में जानकारी आई थी, आपको मैंने बताया। और मई के महीने में आपका उम्मीद करते हैं सभी का इंटरव्यू हो जाए, अच्छे से इंटरव्यू हो। और ये सूचना थी आप लोगों के लिए। अगली सूचना शायद ड्यू या बीएचयू की हो सकती है, देखते हैं किसका वीडियो बनता है। आपने अपना समय दिया और अपना इंटरनेट का डेटा दिया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अपना, अपनों का, परिवार का, प्रकृति का, पुस्तकों का, शिक्षकों का ख्याल रखिएगा। दिल्ली में रहते हैं या दिल्ली के विद्यार्थी शोधार्थी हैं तो दिल्ली यूनिवर्सिटी में इस समय डिबेट, पोइट्री, वाद विवाद, पार्लियामेंट्री बहुत कुछ चल रहा है। मेरे चैनल पर जाइए, आपको जानकारी मिलती रहेगी। नहीं तो फेसबुक पेज को फॉलो करिए, वहाँ भी जानकारी मिलती रहेंगी आपको। क्योंकि एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटी यदि आप नहीं करते हैं तो विद्यार्थी से पहले आप कुछ और हो जाते हैं, और अगर आप करते हैं ये एक्टिविटी तो आप विद्यार्थी से बढ़कर कुछ हो जाते हैं। ठीक है, तो अपने आप में एक शोध की विशेष क्या बोलते हैं औचित्य या उत्तेजना को पैदा करिए और विद्यार्थी होने के अर्थ को सार्थक करिए। इसीलिए पढ़ाई लिखाई के अलावा कुछ एक्स्ट्रा गतिविधि भी करते रहा करिए। ठीक है, आपका उससे स्किल और आपका मेंटल और आपका फिजिकल सभी प्रकार का डेवलपमेंट होता रहेगा। अपना, अपनों का पुनः ध्यान रखिएगा, माता पिता को मेरा प्रणाम कहिएगा। जय हिंद, चरण वंदन।